सत्संग के वचन हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी द्वारा फरमाए गए सत्संग का हिंदी अनुवाद हैं। सत्संग के वचन।
वाणी कबीर साहिब जी की। कर नैनो दीदार। महल में प्यारा है।
कबीर साहब का शब्द है, आप फरमाते हैं कि ये जो शरीर है, रूह या आत्मा के रहने का महल है। फिर कहते हैं कि ईश्वर परमेश्वर, ब्रह्म पार ब्रह्म, खुद खुदा भी इसके अंदर है। बाहर ना किसी को मिला है और ना ही मिलेगा। बाहर क्या है? कागज़, पत्थर और पानी। तीर्थों पर पानी है, मूर्तियाँ पत्थर से बनी हुई हैं और किताबें कागज़ की। और तो कुछ नहीं, लेकिन जो ग्रंथ पोथियाँ, वेद शास्त्र हैं, ये सारे नाम की महिमा करते हैं। किताबों में नाम की महिमा है, उनमें नाम या परमात्मा खुद नहीं। वो तो तुम्हारे अंदर है। वो जब भी मिलेगा, अपने अंदर ही मिलेगा, बाहर नहीं। अब कहते हैं कि तुम इस शरीर रूपी महल में दाखिल हो जाओ, तुम्हारा परमात्मा तुम्हारे अंदर है। अंदर आँखों से ऊपर चढ़ो और उसके प्रत्यक्ष दीदार करो।
काम क्रोध मद लोभ बिसारो। सील संतोष क्षमा सत धारो।
कहते हैं कि अगर अंदर जाना है, उससे मिलना है तो पहले अपने दिल को साफ़ करो और ये चीज़ें छोड़ दो। यानी सबसे पहले काम को छोड़ दो, क्योंकि कामी पुरुष अंदर नहीं जा सकता। काम और नाम की दुश्मनी है। जिस हृदय में काम है, वहाँ नाम असर नहीं करता। नाम हमें ऊँचे रूहानी मंडलों पर ले जाता है, जबकि काम में रूह नीचे गिरती है और क्रोध में रूह फैलती है। इसलिए हमें क्या करना है? एकाग्रता यानी कंसंट्रेशन से रूह को समेटकर ऊपर ले जाना है। इसलिए क्रोध भी छोड़ दो। अगर अहंकार है तो भी रूह अंदर नहीं जा सकती। इसी तरह लोभ और मोह भी छोड़ दो, क्योंकि ये भी रूह के अंदर जाने में रुकावट डालते हैं। फिर क्या करो? काम की जगह शील से काम लो, क्रोध के बदले क्षमा से काम लो, लोभ के बदले संतोष और मोह के बदले विवेक से काम लेना शुरू कर दो। इसी तरह अहंकार के बदले दीनता अपना लो। दूसरे माने में असुरी संपदा छोड़ दो और दैवी संपदा ले लो। यानी जो सहायक शक्तियाँ हैं, उनको ले लो और जो विरोधी शक्तियाँ हैं, उनको छोड़ दो।
मद मांस मिथ्या तज डारो।
हो ज्ञान घोड़े असवार भरम से न्यारा है।
कहते हैं, शराब छोड़ दो, मांस छोड़ दो, झूठ बोलना छोड़ दो, इन तीनों को छोड़कर फिर अंदर जाओ। अगर इन तीनों में से एक भी चीज़ है तो रूह अंदर नहीं जा सकती।
धोती नेती बस्ती पाओ। आसन पद्म जुगत से लाओ।
आँखों से नीचे नीचे संतों का अपना मार्ग नहीं। आई समझ? ये कबीर साहब इसलिए कह रहे हैं कि कोई ये ना कहे कि संत आँखों से ऊपर चले गए, नीचे का उन्हें पता ही नहीं है। दूसरे लफ्जों में वे ऊपर ही नहीं गए। गुरु नानक देव जी और अन्य संतों ने गैर ज़रूरी समझते हुए नीचे का हाल बयान नहीं किया है, मगर कबीर साहब ने नीचे और ऊपर दोनों का हाल बयान किया है। याद रखने वाली बात यह है कि आँखों से नीचे के आसन करने वाले महात्मा नीचे रह जाते हैं और उनके सेवक भी नीचे ही रह जाते हैं। अब कबीर साहब हठ योग के तीन साधनों का वर्णन कर रहे हैं, धौती, बस्ती और नेति। धौती में करीब तीन अंगुल चौड़ा और आठ दस हाथ लंबा मलमल का कपड़ा लेकर पानी में भिगोकर निगल जाते हैं और थोड़ी देर रुकने के बाद वापस बाहर निकाल देते हैं। इससे आंतों की मैल दूर हो जाती है। बस्ती कहो या अनीमा, इसमें नीचे से पानी चढ़ाकर वो खाना जो पखाना बन चुका है बाहर निकाल देते हैं। अब अंदर कोई मैल नहीं रही। नेति क्या? एक रेशम का डोरा होता है, उस पर मोम लगा लेते हैं, वो नाक के एक सुराख से चढ़ाकर उसका सिरा मुँह के बीच में से निकाल लेते हैं। इससे जो दिमाग की बलगम होती है, निकल जाती है। अब योगी प्राणायाम शुरू करते हैं। क्या? पूरक, कुंभक और रेचक। पूरक श्वास का भरना, कुंभक ठहराना और रेचक खाली करना है। अब आठ किस्म का कुंभक और आठ ही किस्म का रेचक है। इनका अपना अपना हिसाब होता है और फिर इसे बढ़ाते चले जाते हैं। कई कई घंटे श्वास नहीं लेते।
कुंभक कर रेचक करवाओ। पहले मूल सुधार कारज हो सारा है।
कहते हैं, योगी मूल चक्र पर बैठकर पद्मासन लगाकर सांस भरते, ठहराते और खाली करते हैं। पद्मासन ये है, एक पैर उठाकर दूसरे पर और दूसरे पैर को पहले पर रखकर आलथी पालथी मारकर बैठ जाना। फिर तवज्जो यानी ध्यान कहाँ रखते हैं? मूल चक्र में। मूल चक्र गणेश चक्र को कहते हैं।
मूल कंवल दल चतुर बखानो। कलिंग जाप लाल रंग मानो।
मूल चक्र या गुदा चक्र चार दल का कमल है। यहाँ योगी कलिंग कलिंग का जाप करते हैं। गुदा चक्र का वर्ण यानी रंग लाल है, यानी यहाँ की जो रोशनी है वो लाल है और जो देवता या मालिक है वो गणेश है।
देव गणेश तहाँ रोपा थानो। रिद्ध सिद्ध चंवर ढुलारा है।
जब मूल चक्र को पार कर लो तो रिद्धियाँ, सिद्धियाँ, शक्तियाँ आ जाती हैं। हिंदुओं में जैसे ये कहा जाता है कि पहले गणेश की पूजा कर लो, ये मुख्य पूजा है। इसका अर्थ है कि अगर गणेश की पूजा करो तो मनोरथ सिद्ध यानी पूरे हो जाते हैं। अब पंडित तो कहते हैं कि गणेश की पूजा करो, मगर होता क्या है, उधर दुकान खोलनी है और इधर पूजा भी करनी है। क्या करते हैं? कहते हैं बुलाओ पंडित जी को। वो पंडित जी मूर्तियाँ ले आते हैं। अगर मूर्तियाँ नहीं लाते हैं तो गुड़ की डली पर धागा लपेट लेते हैं, पूजा हो गई। जब दुकान खोली वो चली नहीं तो कहते हैं कि जी पूजा तो की लेकिन बना कुछ नहीं। बने क्या? पूजा की या क्या किया? असली पूजा तो प्राणायाम करके अंदर जाना और गणेश जी के दर्शन करना था, वो किया नहीं, फिर मिले क्या? गणपति के दर्शन करने से रिद्धियाँ सिद्धियाँ हासिल हो जाती हैं और उनकी बदौलत दुनिया की चीजें मिल जाती हैं। ये जो रिद्धियाँ सिद्धियाँ हैं ये करामातें हैं। संत मत वाले इधर नहीं जाते। जो रिद्धियों सिद्धियों वाले महात्मा हैं उनके पास क्या होता है? कोई पुत्र देता है, कोई धन देता है, कोई। जो संतों के सत्संगी हैं वे इन चीजों को नहीं छेड़ते, ना ही वे संतों से करामातें मांगते हैं। संतों से करामातें मांगना बेवकूफी है।
स्वाद चक्र षट दल विस्तारो। ब्रह्म सावित्री रूप निहारो।
जब यह मूल चक्र पार हो जाता है, तब आते हैं इंद्रिय चक्र में। इस चक्र को पार करने वालों का अपना अपना हिसाब होता है। कोई पचास हज़ार माला फेरता है, कोई एक लाख, किसी का डेढ़ लाख का सुमरन होता है। अब कहते हैं कि स्वाद चक्र का रंग श्याम या नीला है। गणेश चक्र में पृथ्वी का तत्व है, इस जगह पानी का तत्व है। यहाँ छह दल का कमल है। इसके मालिक ब्रह्मा और सावित्री हैं। जिस ब्रह्मा को मुसलमान मैकाइल कहते हैं, जो दुनिया को पैदा करता है।
उलट नागिनी का सिर मारो। तहां शब्द ओंकारा है।
यहाँ पर बैठकर योगी ओम ओम का जाप करते हैं, लेकिन वहाँ वो ओम शब्द नहीं जो नाम की शक्ति है, बल्कि वो इन छह चक्रों में है ही नहीं। इन छह चक्रों में जाप ही जाप है। यहाँ पर एक रग है जिसको कुंडलनी कहते हैं। योगी इसको मेरुदंड, जिसको स्पाइनल कॉर्ड या रीढ़ की हड्डी भी कहते हैं, से जोड़ते हैं।
नाभि अष्ट कंवल दल साजा। सेत सिंहासन विष्णु विराजा।
नाभि में आठ दल का कमल है, जिसका प्रकाश सफ़ेद है और उसका मालिक विष्णु है। अब जो लोग कहते हैं कि विष्णु सृष्टि को पालता है, ठीक कहते हैं। इसका मतलब यह है कि जो खाना पेट में जाता है, उसका रस निकलकर ताकत बनती है। यहाँ पर नसें होती हैं। कोई नस हाथ की ओर जाती है, कोई कान की ओर, कोई नाक की ओर, कोई आँख की ओर, कोई किधर कोई किधर। उनके ज़रिए सारे शरीर को ताकत मिलती है। ये ताकत कहाँ से मिलती है? नाभि से, विष्णु से। सो, ये विष्णु हमारी सेवा के लिए है। अगर मुसलमान नहीं पूजते तो क्या वो सेवा नहीं करता? अगर ईसाई नहीं पूजते तो क्या वो सेवा नहीं करता? ज़रूर करता है। आत्मा यहाँ दोनों आँखों के पीछे बैठी है और ये विष्णु बहुत नीचे बैठा है।
ह्रिंग जाप तासु मुख गाजा। लक्ष्मी शिव आधारा है।
यहाँ पर योगी हिरिंग का जाप करते हैं। नाभि का कमल कहाँ से ताकत लेता है? हृदय कमल से। हृदय कमल का मालिक कौन है? शिव और पार्वती। इंसान उल्टा पेड़ है। इसकी जड़ कौन है? दिमाग। आदमी की रूह दिमाग से उतरकर सारे शरीर में फैलती है। फिर अभ्यास द्वारा सिमट कर दिमाग में चली जाती है। नाभि का चक्र विष्णु और पार्वती से ताकत लेता है।
द्वादश कंवल हृदय के माही। जग गौर शिव ध्यान लगाई।
हृदय में बारह दल का कमल है। ये प्राणों का भंडार है। यहाँ का स्वामी शिव है। जिस तरह गणेश पृथ्वी के तत्व का मालिक है और ब्रह्मा पानी के तत्व का मालिक है, इसी तरह शिव प्राणों के भंडार का मालिक है।
सोहं शब्द तहां धुन छाई। गन करें जय जयकारा है।
कहते हैं, इस जगह बैठकर योगी सोहंग सोहंग का जाप करते हैं। वेदांती भी सोहंग सोहंग का जाप करते हैं। इसको सोहंग का जाप कहते हैं, यानी ओ और सोहंग का जाप करना। मैं भी सोहंग का जाप करता रहा हूँ।
षोडश दल कमल कंठ के माही। तेही मध बसे अविद्या बाई।
कंठ में सोलह दल का कमल है, इसकी मालिक अष्टांगी यानी शक्ति है, लेकिन संत से अविद्या कहते हैं। ये ब्रह्मा, विष्णु, शिव की माँ है। ये तीनों इससे ताकत लेते हैं, यानी ब्रह्मा विष्णु से ताकत लेता है, विष्णु शिव से और शिव अष्टांगी से। इस तरह ये तीनों ही अष्टांगी से ताकत लेते हैं।
हरि हर ब्रह्मा चंवर ढुराई। जहाँ श्रृंग नाम उचारा है।
ब्रह्मा, विष्णु और शिव इससे ताकत लेते हैं और चमर ढुलाते हैं। इसको अष्टांगी देवी कहते हैं। यहाँ का जाप श्रृंग है।
ता पर कंज कंवल है भाई। बग भौरा दोए रूप लिखाई।
निज मन करत तहां ठकुराई। सो नैनन पिछवारा है।
दोनों आँखों के बीच में कंज कमल है, इसको हम दिव्य चक्षु कहते हैं। यहाँ पर मन और आत्मा रहते हैं, मगर यहाँ मन और आत्मा दोनों जुड़े हुए हैं। यहाँ आत्मा पर्दों में ढकी हुई है। इसके नीचे नीचे योगियों का मार्ग है, इसीलिए संत अपने सेवकों को इससे नीचे नहीं ले जाते। एक तो इसके नीचे कुछ कीमती जौहर है नहीं, दूसरे काफ़ी साल लग जाते हैं। इस जमाने में इतनी उम्र है नहीं और ना कोई इतना वक्त दे सकता है। तीसरा इसमें ख्याल नहीं लगता, अगर लगता है तो बहुत देर से। चौथा, अगर ख्याल लग भी जाए तो फिर वापस आना मुश्किल हो जाता है। इसके विपरीत संत मत में आसानी है, एक मिनट में जाओ और दूसरे मिनट में आ जाओ। लेकिन कब? जब सुमरन का कोर्स पूर्ण हो जाए, कुछ तकलीफ़ नहीं होती। हमारे स्त्रियों और पुरुषों का जब ख्याल सिमट जाता है तो उनके संबंधी या साथियों के पूछने पर मैं कहता हूँ कि इनको पड़े रहने दो, घंटे दो घंटे के बाद खुद ही उठकर बैठ जाएँगे। अगर ना उठें तो रगों को मल दो जो गर्दन के पीछे लगी हुई हैं, फिर वे फ़ौरन उठ बैठेंगे। मगर प्राणायाम में यह बड़ी भारी तकलीफ़ है। अगर अभ्यासी का ख्याल लग जाए तो फिर वापस आना मुश्किल हो जाता है। अब कहते हैं कि दोनों आँखों के बीच में जो स्थान है, उसको अष्टदल कमल भी कहते हैं।
कंवलन भेद किया निर्वारा। यह सब रचना पिंड मंझारा।
शरीर के चार हिस्से हैं, पिंड, अंड, ब्रह्मांड और सचखंड। दोनों आँखों तक पिंड है, इसके ऊपर अंड, ब्रह्मांड और सचखंड हैं। ब्रह्म तक प्रलय होती है और सोहंग तक महाप्रलय होती है। सचखंड वो देश है जहाँ न प्रलय होती है और ना ही महाप्रलय। जो ब्रह्म की मुक्ति है, वो बेशक युग पर्यंत है, मगर क्या हुआ अगर लाखों साल बाद भी आना पड़ा? इसके विपरीत जो संतों की मुक्ति है, वो हमेशा के लिए है। इसलिए संत उस मुक्ति को मांगते हैं और अपने सेवकों को भी दिलाते हैं। जो छह चक्र हैं, ये पिंड देश में हैं। अब कबीर साहब ऊपर का, यानी अपना मत बयान करते हैं।
सतसंग कर सतगुर सिर धारा।
वह सतनाम उचारा है।
जब हम सतगुरु की संगति में गए, उसने बताया कि तुम्हारा देश सचखंड है। अब योगियों की आखिरी हद यहाँ से छठे चक्र तक है। कोई कोई योगीश्वर ब्रह्म तक गया है। सो जो योगियों की आखिरी हद है, वहाँ से हमारे संत मत की हद शुरू होती है। हमारी मंजिलें ऊपर हैं। यहाँ पिंड देश में स्थूल शरीर और स्थूल माया है। सहसदल कमल में सूक्ष्म शरीर और सूक्ष्म माया है। ब्रह्म में कारण शरीर और कारण माया है। मन भंवर गुफा तक सूक्ष्म, महासूक्ष्म हो जाता है, लेकिन वश में नहीं आता। फिर नीचे गिरा देता है, धोखा दे देता है। सतगुरु का उपदेश है कि इस भंवर गुफा से ऊपर आ जाओ।
आँख कान मुख बंद कराओ। अनहद झिंगा शब्द सुनाओ।
संतों का मत यह है कि जब यहाँ दोनों आँखों के बीच बैठकर अभ्यास करोगे तो सारी चेतन सत्ता शरीर से निकलकर ऊपर मस्तक में आ जाएगी। शरीर मुर्दा हो जाएगा। हमें प्राणों को नहीं लेना है, योगियों ने लिया है। मन और आत्मा तो पहले ही जुड़े हुए हैं, योगियों ने प्राणों को भी साथ ले लिया, मगर प्राण चिदाकाश से आगे नहीं जाते। प्राण अपना काम करें, हमें उन्हें छोड़ देना है। अगर हम इस तरह आँखें बंद करके बैठ जाएँ तो हमारा दुनिया से क्या ताल्लुक है? कोई नहीं। ये शरीर एक मिट्टी की ढेरी है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। जब आँख खोली तो दुनिया से ताल्लुक हो गया, जबान खोली तो बोले, कान खोले तो सुनना पड़ा। अब कहते हैं, आँखों की तवज्जो, कानों की तवज्जो और बोलने की तवज्जो तीनों को काट दो। यानी जो बाहर जाते हैं उनको अंदर ले आओ और अनहद शब्द को सुनो जो सदगुरु बताता है।
दोनों तिल एक तार मिलाओ। तब देखो गुलजारा है।
जब हम अभ्यास करेंगे, दोनों आँखों की ज्योति तीसरी आँख में आ जाएगी। सुमरन से सुरत को अंदर ले जाओ, अंदर तीसरी आँख में प्रकाश हो जाएगा।
कई असलियत से बेखबर मज़हब वाले आँख की रोशनी को देखते हैं। गीता में श्री कृष्ण भगवान जी कहते हैं कि नाक के अग्रभाग को देखो, रोशनी आ जाएगी, लेकिन वो रहनुमाई नहीं करेगी। कई सत्संगियों को अपनी शक्ल दिखाई देती है। मैं कहता हूँ कि खबरदार, उसका ध्यान नहीं करना। वो अपना स्वरूप बहुत रोशनी देता है। जो भी देखता है, कह उठता है, अहम ब्रह्मास्मि, यानी मैं ब्रह्म हूँ, और वहीं रह जाता है। वेदांतियों की हद यहीं तक है। कोई कोई ब्रह्म तक गया, मगर कह उठा, अहम ब्रह्मास्मि। वेदांत के तीन स्टेशन हैं, नेत्र, हृदय और कंठ। वेदांती तो सूक्ष्म देश सहस्दल कमल में भी नहीं गए, मगर कहते हैं कि हम ब्रह्म हैं, हमारे सिवाय और कुछ नहीं। मिसाल के तौर पर, एक मजदूर कहता है कि मैं बादशाह हूँ तो वो बादशाह तो नहीं बन जाता। इसी तरह ब्रह्म कहने से आदमी ब्रह्म तो नहीं हो सकता। जो व्यास, वशिष्ठ जैसे योगीश्वर ज्ञानी हुए हैं, उन लोगों की चढ़ाई थी। आजकल के बहुत से नए वेदांती ना अभ्यास करते हैं, ना चढ़ाई। जबानी कह देते हैं, हम भी ब्रह्म, तुम भी ब्रह्म, मन को तो काबू नहीं करते। सो कहते हैं, जब दोनों आँखों की रोशनी तीसरी आँख में आ जाएगी, तब अंदर रोशनी पैदा हो जाएगी। संतों की शिक्षा तीसरे तिल से शुरू होती है।
चंद सूर एकै घर लाओ। सुषमन सेती ध्यान लगाओ।
पहले रोशनी आएगी, फिर सूरज और चंद्रमा आएँगे। इसके आगे क्या है? तीन रास्ते हैं, दायां, बायां और बीच का। बीच का सुषमना का है, जिसके अंदर से सूरत को जाना है।
त्रिबेणी के संध समाओ। भोर उतर चल पारा है।
ये सूक्ष्म इशारा दिया गया है, वर्णन तो बहुत लंबा है। यही गुरु नानक देव जी कहते हैं, पूरब होए पच्छम को तावै, रवि सस दोहा इकतर मिलावै, पच्छम से जो चढ़े सुमेर, आवे पर दखण के फेर। पुरियाँ सात ऊपर कमल आसन, तिथै पार ब्रह्म का आसन, जिन हीरे रत्ने लाल परोई, नानक कहे उदासी सोई। यही अन्य महात्मा कहते हैं कि दायां और बायां रास्ता छोड़ दो, बीच के सुषमना के रास्ते से चलो और जितनी जल्दी हो सके पहुँच जाओ। क्या पता है कब चले यानी मर जाना है।
घंटा शंख सुनो धुन दोई।
सहस कंवल दल जगमग होई।
जब सतगुरु का ध्यान करते हुए अंदर जाओगे, सूरज चंद्रमा का मंडल पार करोगे तो ऊपर से दस किस्म की धुनें आएँगी। उनमें कशिश है। आप उनमें से घंटे और शंख की धुन पकड़ लो। जो सहसदल कमल है, वहाँ हज़ार बत्ती की बहुत खूबसूरत जोत है। बहुत सारे योगी उस जोत पर मस्त हुए बैठे हैं। उनका ये आखिरी देश है।
ता मध करता निरखो सोई। बंक नाल धस पारा है।
जिनको त्रिलोकीनाथ कहते हैं, ये सहसदल कमल उनका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है। राम कृष्ण उसके अवतार हैं। वे इसी जगह यानी स्टेशन से आते हैं। जब योगी सहसदल कमल को पार कर लेते हैं और आगे जाना चाहते हैं तो इसके ऊपर एक रग है, जो बाल के दसवें हिस्से से भी बारीक है। वो एक साइफन है, चाहे उसको सुरंग कह लो। ये ब्रह्म और सहसदल कमल के बीच एक टेढ़ा रास्ता है। उसके अंदर से रूह अपने आप नहीं निकल सकती। जब गुरु नानक देव जी मक्का रुकनुद्दीन के पास गए, उसने सवाल किया कि खुदा कहाँ रहता है? उसका महल किसके जैसा है? महल के कितने दरवाजे हैं? कितने बुर्ज हैं? कितने कंगूरे हैं? वहाँ गुरु नानक देव जी ने जवाब दिया कि खुदा इंसानी वजूद में रहता है। इस महल के बारह बुर्ज हैं, तीन सीधे हाथ के, यानी एक हाथ दूसरा हाथ से कोहनी तक, तीसरा कोहनी से कंधे तक, तीन उल्टे हाथ के, तीन दाईं टांग के, तीन बाईं टांग के। नौ दरवाजे हैं, आँखें, कान, नाक वगैरह, और बावन कंगूरे हैं, बीस नाखून और बत्तीस दांत। फिर कहते हैं, उच्चे खासे महल ते देवै बांग खुदाए, सुत्ते बांग ना सुन सकण, रहया खुदाए जगाए। ए रुकनुद्दीन, जो आवाज़ ऊपर से आती है, वो बुलाती है, मगर लोग सोए हुए हैं, सुनते नहीं। फिर कहते हैं, सुत्ती पई निपाग सब सुने ना बांगा कोए, जो जागे सोई सुने, साई संदी सोए। कि सारी दुनिया सोई हुई है, जिस पर मालिक दया करे, उसको जगा देता है। फिर कहते हैं, राह खुदाए पी हावला, वालों दसवें पाए, हाथी जाए न सकनी, हम में रखे अड़ाए। कि वो बाल से भी बारीक रास्ता है, मन हाथी है, इस बारीक रास्ते से कैसे निकल सकता है? जब ये मन बारीक, नम्र और निर्मल हो जाए, तब निकल सकता है।
डाकिनी साकिनी बहु किलकारे। जम किंकर धर्म दूत हंकारे।
अब सहसदल कमल में बेशुमार रिद्धियाँ, सिद्धियाँ, शक्तियाँ हैं। फिर ऐसी ऐसी खूबसूरत स्त्रियाँ हैं जिनका नमूना दुनिया में नहीं। इसी तरह स्त्रियों के लिए भी खूबसूरत मर्द हैं। जो स्त्रियाँ यहाँ कायम नहीं रहती, वे वहाँ पर कैसे बच सकती हैं? इसी तरह जो मर्द यहाँ कायम नहीं रह सकते, वे वहाँ कैसे बच सकते हैं? इसीलिए यहाँ सत्संग में ये शिक्षा दी जाती है कि मन इंद्रियों को काबू में रखो। जिसका मन यहाँ काबू में नहीं, जब वो अभ्यास करके अंदर जाता है तो वे कहती हैं कि तू ये भजन सुमरन छोड़ दे, हम तुझे बादशाह बना देंगी। अगर स्त्री है तो कहती हैं कि हम तुझे महारानी बना देंगी, क्योंकि सतगुरु साथ होता है, इसलिए वो अपने शिष्यों को इधर फंसने नहीं देता।
सतनाम सुन भागे सारे। जब सतगुर नाम उचारा है।
बस सिर्फ़ जो मंत्र सदगुरु देता है उसको जपो, कोई पास नहीं आएगा। ना यमदूत पास आते हैं, ना धर्मराय पास आता है और ना काल नज़दीक आता है।
गगन मंडल विच उर्ध मुख कुइया। गुरमुख साधु भर भर पिया।
कहते हैं ये ब्रह्म का देश है, जिस तरह सहस्दल कमल में अमृत बरसता है, इसी तरह त्रिकुटी में भी अमृत बरसता है। अब हमें उल्टी चढ़ाई करनी है। यही सप्तऋषि ने वाल्मीकि को शिक्षा दी थी कि उल्टा नाम जप। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कि उल्टा नाम जप कर वाल्मीकि ब्रह्म में पहुँच गया। लोग कहते हैं कि राम राम का उल्टा मरा मरा कहकर ब्रह्म में पहुँच गया, यह गलत है।
जब हम ब्रह्म में पहुँच गए, वहाँ एक उल्टा कुआँ है, जिसमें अमृत है। जब अमृत पिया, जन्मों जन्मों की आशा तृष्णा की प्यास बुझ गई। जो वहाँ पहुँचे, वो साध है। रंगे हुए कपड़े पहनने वाले का नाम साध नहीं, घर बार छोड़ने वाले का नाम साध नहीं, बल्कि वहाँ पहुँचने वाले का नाम साध है।
निगुरे प्यास मरे बिन किया। जाके हिये अंधियारा है।
कहते हैं, जिन जिन को कोई गुरु मिला, उसने नाम दिया, ये मेहनत करके अंदर गए, ये दौलत उनके लिए है। जो अंदर नहीं गए, उनके लिए नहीं। वैसे ये दौलत चोरों, ठगों और अन्य ऐब पाप करने वालों के अंदर है, मगर उनको कोई कदर नहीं। पहाड़ों में हज़ारों लाखों हीरे जवाहरात हैं, मगर वहाँ उनका कौड़ी जितना भी मूल्य नहीं। जब जौहरी की दुकान पर लाए गए तो उनकी हज़ारों लाखों रुपए कीमत आंकी गई।
त्रिकुटी महल में विद्या सारा। घन हर गरजे बजे नगारा।
कहते हैं, ब्रह्म विद्या का भंडार है। ब्रह्म में से सृष्टि पैदा हुई है, यही पालता है और यही फिर मिटाता है। यहाँ मातलोक में स्थूल माया है, सहसदल कंवल में सूक्ष्म माया है और ब्रह्म में कारण माया है। माया के बिना उत्पत्ति नहीं हो सकती। वहाँ त्रिकुटी में जो धुन उठ रही है, बहुत मनमोहिनी है। जिस तरह मृदंग में से अति प्यारी गूंज निकलती है, या जिस तरह बादलों के गरजने की मीठी मीठी आवाज़।
लाल बरन सूरज उंजियारा। चतुर कंवल मंझार शब्द ओंकारा है।
जिस तरह सुबह के सूरज की रोशनी लाल होती है, इस देश का सूरज भी लाल है। इस दुनिया के एक हज़ार सूरज इकट्ठा कर लो तो वहाँ का एक सूरज बनता है। परमेश्वर ने आदमी के अंदर इतनी रोशनी रखी है, पर इस बेचारे को क्या खबर। यहाँ चार दल का कमल है, जो चार वेदों के ऋषियों ने चार महावाक्य लिए हैं, वो यहाँ से लिए हैं। मगर वहाँ जबान नहीं, बल्कि वो ना लिखी जाने वाली और ना बोली जाने वाली धुन है, जो सारी दुनिया को ताकत दे रही है। चार वेद, चार धुने हैं, जिनका जबान से वर्णन किया गया, मगर असलियत बयान नहीं की जा सकती।
साध सोई जिन यह गढ़ लीना।
नौ दरवाजे प्रगट चीना।
जो अपनी रूह को नौ द्वारों में से निकालकर सहस्दल कमल में ले आए, फिर सहस्दल कमल में से निकालकर ब्रह्म से ऊपर, यानी पार ब्रह्म में ले आए, वही साध है। जो पूर्ण साधना करे, वही पूर्ण साधु है। सिर्फ़ रंगे हुए कपड़े पहनने से साधु नहीं बन जाता।
दसवां खोल जाए जिन दीना। जहाँ कुफल रहा मारा है। आगे सेत सुन है भाई। मान सरोवर पैठ अनाई।
अब दसवां द्वार आ गया। इसकी रोशनी सफ़ेद है। वहाँ पर एक तीर्थ है, जिसको कबीर साहब मानसरोवर कहते हैं और उपनिषदों को मानने वाले ऋषि मुनि उसे प्रयाग और त्रिवेणी कहते हैं। आदमी के अंदर ही गंगा है, अंदर ही यमुना है, अंदर ही सरस्वती है। जहाँ पर इनका संगम होता है, उसे प्रयाग कहते हैं। ऋषि मुनियों ने अंदर देखा है, लेकिन लोगों ने बाहर गंगा, यमुना, सरस्वती के संगम का नाम प्रयाग रख दिया। जब वाल्मीकि अभ्यास करके सूरत को ब्रह्म में ले गए, अंदर की कुल रचना देखी, तब रामचंद्र जी की पैदाइश से दस हज़ार साल पहले रामायण बनाकर रख दी। अब काल भगवान ने देखा कि मेरा सिस्टम इंतज़ाम खराब हो जाएगा। तब उसने ऐसी रचना रची ताकि दुनिया बाहर ही बाहर रह जाए, अंदर ना जा सके। इसलिए दुनिया वाकई बाहर मुखी हो गई। अब इस रमज यानी भेद को कौन समझे? तुलसी साहब ने इस रमज को बड़ी अच्छी तरह खोला है। इस दसवें द्वार के प्रयाग को गुरु नानक देव जी अमृतसर कहते हैं। यहाँ जाकर मन, माया, पच्चीस प्रकृतियाँ, तीनों गुण, पाँचों तत्व उतर जाते हैं और आत्मा नंगी हो जाती है। वहाँ कोई शरीर नहीं। तब यह कहती है, मैं आत्मा हूँ। फिर कहती है कि मेरा परमात्मा कौन है? सतपुरुष, सतनाम है। अब जो अंदर नहीं जाते, वे कैसे माने? संत कहते हैं कि आओ, जीते जी ऊपर चलो। वे मरने का उधार नहीं रखते, बल्कि कहते हैं कि अब करो, अब लो।
हंसन मिल हंसा होए जाई। मिले जो अमी आहारा है।
जहाँ तक माया है, माया के भोग हैं, वहाँ तक हमारी कौए की वृत्ति है। कौए की खुराक क्या है? विष्ठा। यहाँ आत्मा की खुराक क्या है? भोग। जब ये स्थूल सूक्ष्म कारण तीनों शरीर उतार देता है, अमृतसर में नहाता है, तब इसकी हंस गति हो जाती है। वहाँ ना इंद्रियाँ हैं न मन, वहाँ निरोल यानी विशुद्ध आत्मा है। तब ये कहता है, मैं आत्मा हूँ। उस अमृत को पीकर उसमें स्नान करने पर यह ऊपर रूहानी मंजिलों पर जाने के काबिल होता है। जिस तरह आदमी बीए पास करके किसी व्यवसाय में जाने के काबिल होता है, नहीं तो ये माया के पिंजरे का तोता है।
किंगरी सारंग बजै सितारा। अच्छर ब्रह्म सुन दरबारा।
कहते हैं वो किसकी आवाज़ है? फिर खुद ही जवाब देते हैं कि किंगरी और सारंगी की। यही गुरु अमरदास जी कह रहे हैं, इत किंगरी ध्यान न लागै जोगी, ना सच पल्लै पाए, जित किंगरी अनहद वाजे, हर स्यों रहे लिव लाए। विण वजाई किंगरी वाजै जोगी, सा किंगरी वजाए, कह नानक मुक्ति होवै जोगी, साचे रहे समाए। ए योगी, ये जो तुम्हारे बाहर के बाजे हैं, ये घंटा दो घंटा बजा लोगे, फिर बंद। मगर उस किंगरी की धुन जो तुम्हारे अंदर हर वक्त हो रही है, ऊपर चढ़ो और उसको सुनो।
द्वादश भान हंस उजियारा। खट दल कंवर मंझार शब्द ररंकारा है।
ये छह दल का कमल है, इसका मालिक रारंकार है। इस जगह पहुंचकर आत्मा की अपनी रोशनी बारह सूरज की हो जाती है, मगर बारह सूरज की रोशनी होने के बावजूद आत्मा आगे महासुन के मैदान को पार नहीं कर सकती। वहाँ सतगुरु अपनी रोशनी के ज़रिए रूह को ऊपर ले जाता है। इस जगह का स्वामी रारंकार है।
महासुन सिंध विषमी घाटी। बिन सतगुर पावै नहीं बाटी।
बस, अब रूह पार ब्रह्म के ऊपर, जिसको महासुन्न कहते हैं, पहुँच गई। कहते हैं वहाँ आठ दल का कमल है। वो बड़ी ऊँची, यानी विषम घाटी है। यानी आगे तिमिर खंड है, अंधेरा ही अंधेरा है। वहाँ आत्मा की अपनी बारह सूरज की रोशनी कुछ काम नहीं करती। लेकिन जब हम उसे पार करते हैं, सतगुरु शब्द स्वरूप में हमारे साथ होता है। सतगुरु सेवक की सूरत अपने में लीन करके इस मंडल से पार करा देता है। सतगुरु का अर्थ क्या है? अंधेरे में से प्रकाश की ओर ले जाने वाला। जब ये एक बार अभ्यास करके सचखंड पहुँच जाए, फिर इसकी अपनी रोशनी बारह सूरज की हो जाती है। फिर महासुन के मैदान से पार होने के लिए इसको किसी की ज़रूरत नहीं। लेकिन अगर कोई लड़का कहे कि मैं पहले ही पढ़ा लिखा हूँ, मैं उस्ताद से नहीं पढ़ूँगा, फिर उसको कौन पढ़ाए? जो कहते हैं कि हमें गुरु की ज़रूरत नहीं, मैं कहता हूँ कि उनको परमात्मा की भी ज़रूरत नहीं।
व्याघ्र सिंह सर्प बहु काटी। तहाँ सहज अचिंत पसारा है।
जिस तरह सहस्दल कमल में जिज्ञासु को विरोधी शक्तियाँ प्यार से समझाती हैं कि हमारा कहना मान, आगे मत जा, हम तुम्हें यहाँ का बादशाह बना देंगे और अन्य भोगों के सामान दे देंगे। इसी तरह यहाँ पहुंचकर वे विरोधी शक्तियाँ डराती हैं। मतलब क्या? अगर प्यार से नहीं समझा तो डरा कर बना लिया जाए। आगे तीन देश हैं, उनमें से जाने के लिए तीन ही रास्ते हैं। एक तरफ़ सहज द्वीप है, एक तरफ़ अचिंत द्वीप। हमें बीच में से जाना है।
अष्टदल कंवल पार ब्रह्म भाई। दहने द्वादश चिंत रहाई। बाएँ दस दल सहज समाई। यो कंवलन निर्वारा है।
इस जगह आठ दल का कमल है। दाहिनी तरफ़ जो अचिंत द्वीप है, उसमें बारह दल का कमल है। बाईं तरफ़ सहज द्वीप है, जिसके अंदर दस दल का कमल है। जो जो महात्मा अंदर गया अपनी अपनी वाणी में निशानी देता गया। अब ये कबीर साहब निशानी देते जाते हैं।
पाँच ब्रह्म पाँचों अंड बीनो। पाँच ब्रह्म नेह अक्षर चीनो।
कहते हैं, महासुन के अंदर पाँच बड़े बड़े भारी खंड हैं। ये हमारा खंड, यानी मृत्युलोक, उनके सामने कोई चीज़ नहीं। अंदर बड़े बड़े ज़बरदस्त खंड हैं। हर एक खंड का अपना अपना ब्रह्म है। वे खंड इस मसाले के नहीं, बल्कि वो मसाला और है। हमारा ये खंड, यानी मृत्युलोक, उन खंडों के मुकाबले में इस तरह है, जिस तरह समुद्र के अंदर एक बाल।
चार मुकाम गुप्त तहाँ कीनो। जा मध बंदीवान पुरुष दरबारा है।
आगे चार मुकाम हैं जिन्हें संतों ने अभी तक नहीं खोला। वे देखने से ही ताल्लुक रखते हैं। जो जो रूहें इन मुकामों में रहती हैं, उन्हें बंदीवान कहा गया है। उन्हें यहाँ कोई तकलीफ़ नहीं, सिवाय इसके के ऊपर नहीं जा सकती। मगर उनकी आज़ादी का भी एक ज़रिया है। जिन जिन रूहों को मृत्युलोक से संत कमाई करवा कर अपने साथ ले जाते हैं, उनके आगे वो महासुन की रूहें प्रार्थना करती हैं कि अपने सदगुरु के आगे हमारी सिफारिश करो कि हमें भी ऊपर ले जाएँ। वे संत चाहें तो उन रूहों को साथ ले जा सकते हैं। अब जिन रूहों को पार ब्रह्म तक का गुरु मिला, वे वहाँ ही रह गईं, आगे नहीं जा सकीं। इसलिए संत कहते हैं कि पूरा गुरु ढूंढो। अब जिन्हें ब्रह्म तक का गुरु मिला, वे ब्रह्म में ही रह गईं। सो कहते हैं कि जिस तरह हम रात को लालटेन से अपना काम करते हैं, उसी तरह रूहें अपनी अपनी रोशनी से अपना काम करती हैं। उन्हें नाम का आधार है, लेकिन वे सतपुरुष यानी सतनाम में नहीं जा सकती।
दो पर्वत के संध निहारो। भंवर गुफा ते संत पुकारो।
आगे दो पर्वतों के बीच में एक शहर आता है, जिसे भंवर गुफा कहते हैं।
हंसा करते केल पारो। तहाँ गुरन दरबारा है।
वो असली सोहंग का देश है। वेदों वाले तो नीचे ही रह जाते हैं और कह देते हैं सोहंग। चीह निस्बत खाक राबा आलम पाक। भाव, धुर दरगाह की गति से मातलोक की मिट्टी का क्या मुकाबला है?
सहस अठासी दीप रचाए। हीरे पन्ने लाल जड़ाए।
कहते हैं वहाँ अट्ठासी हज़ार द्वीप हैं, जिनके अंदर वे रूहें रहती हैं, जो कि कभी जन्म मरण के अंदर नहीं आई। उन द्वीपों और रूहों की खूबसूरती का हम वर्णन नहीं कर सकते। ज़्यादा से ज़्यादा हीरे, पन्ने और लालों की मिसाल दे सकते हैं, मगर ये तो जड़ हैं। इसके विपरीत वो कोई और चीज़ है।
मुरली बजत अखंड सदाए। तहं सोहं झनकारा है।
वहाँ सोहंग की आवाज़ है, उस स्थान को सोहंग कहते हैं। आई समझ, सोहंग का अर्थ है, जो तू है, सो मैं हूँ। बूंद समुद्र को देखकर कहती है, मैं भी उसकी अंश हूँ। वो समुद्र है, मैं बूंद हूँ। इस तरह रूह सतपुरुष को देखकर कहती है कि मैं सतपुरुष की अंश हूँ। वहाँ हर वक्त मुरली की धुन जारी है।
सोहं हद तजी जब भाई। सतलोक की हद पुनि आई।
बस, अब आत्मा सोहंग को छोड़कर सचखंड आ गई। इस देश का मालिक सतनाम है। यहाँ सारी उत्पत्ति का जहूर यानी आरंभ हुआ है। बूंद समुद्र में जाकर समुद्र बन जाती है। अब सतपुरुष रूह को अपने पास नहीं रखता, बल्कि आगे अनामी में भेज देता है। सतगुरु का फ़र्ज़ आत्मा को सतपुरुष की गोद में पहुंचाना है।
उठत सुगंध महा अधिकाई। जाको वार न पारा है।
वो देश यानी सचखंड पहले दर्जे का खूबसूरत देश है। वहाँ अपार सुगंध है, अपार खुशी है। मतलब यह कि वो अनंत प्रेम का देश है। उसकी इस मंडल यानी संसार में कोई भी मिसाल नहीं।
षोडस भानु हंस को रूपा। बीना सत धुन बजै अनुपा।
वहाँ जाने वाली आत्मा की अपनी रोशनी सोलह सूरज की है। जब तक सोलह सूरज की रोशनी नहीं हो, वहाँ यानी सचखंड में प्रवेश नहीं मिलता। उस दरबार में पूरे यानी सोलह सूरज के नूर वाले को ही दाखिल किया जाता है। वहाँ बीन की धुन हो रही है।
हंसा करत चंवर सिर भूपा।
सतपुरुष दरबारा है।
ब्रह्म तक रचना प्रलय में मिट जाती है और सोहंग तक महाप्रलय में। ये सतनाम का देश है, जहाँ न प्रलय जाती है न महाप्रलय। जब हम इस देश में पहुँच जाएँगे, वहाँ न जन्म है न मृत्यु, न दुख है न सुख। अब जो जो सहस्त्रदल कमल में ही रह गए, वे बेचारे इस लाफानी देश की लीला को क्या समझें। जिन्होंने दसवीं कक्षा पास की है, उन्हें बीएमए की क्या खबर।
कोटिन भानु उदय जो होई। एते ही पुनि चंद्र लखोई। पुरुष रोम सम एक न होई। ऐसा पुरुष दीदारा है।
कहते हैं कि यदि करोड़ों सूरज और करोड़ों चंद्रमा की रोशनी इकट्ठी कर ली जाए तो भी सतपुरुष के एक बाल का मुकाबला नहीं कर सकते। फिर उसका सही अंदाजा क्या लगाओगे? अब ये सारे सामान परमात्मा ने इंसान के अंदर रखे हुए हैं। देखो ये कितनी कीमती मशीन है, मगर दुनिया को कोई खबर नहीं।
आगे अलख लोक है भाई। अलख पुरुष की तहाँ ठकुराई। अरबन सूर रोम सम नाही। ऐसा अलख निहारा है। ता पर अगम महल एक साजा। अगम पुरुष ताही को राजा। खरबन सूर रोम एक लाजा। ऐसा अगम पारा है।
देह स्वरूप सदगुरु का फ़र्ज़ है कि वो साथ होकर शिष्य की आत्मा को सतनाम की गोद में पहुँचाए। आगे सतपुरुष की अपनी ड्यूटी है कि वो उसे अपनी शक्ति देकर अनामी देश में पहुँचाए। अनामी देश सतपुरुष के पास पहुंचाकर सतनाम की ड्यूटी खत्म हो जाती है। बूंद समुद्र में मिलकर समुद्र हो गई। अब जो अनामी देश है वो बेअंत है, उसके बारे में तुम कुछ कह नहीं सकते। अब ये आठवीं मंजिल है, ये संतों का देश है। जो वेद शास्त्र हैं, वे दूसरी मंजिल पर खत्म हो गए। फिर संत उन वेद शास्त्र वालों को क्या समझाएँ? संत मत को पूरे तौर पर समझ लिया जाए तो किसी मज़हब की ज़रूरत ही नहीं रह जाती। फिर एक सत्संगी ने कहा, हुजूर, जिस तरह वो अनामी पुरुष अथाह है और उसका वर्णन करने के लिए जबान बंद है, इसी तरह यहाँ सदगुरु के स्वरूप का वर्णन करने के लिए भी जबान बंद है, वो कुछ नहीं कह सकती। फिर महाराज जी ने फरमाया, मगर इसको हजम कर लिया करो। भीखा बात अगम की कहन सुनन में नाही, जो जाने सो कहे ना, कहे सो जाने नाही। ये तो हजम करने वाली बात है।
ता पर अकह लोक है भाई। पुरुष अनामी तहां रहाई। जो पहुँचा जानेगा वाही। कहन सुनन ते न्यारा है। काया भेद किया निर्बारा। यह सब रचना पिंड मंझारा। माया अवगति जाल पसारा। सो कारीगर भारा है।
इसके ऊपर अकह लोक है, जिसको अनामी भी कहते हैं। यहाँ पहुंचकर सारे संत महात्मा चुप हो गए। अब कबीर साहब कहते हैं कि शरीर के अंदर जो रचना रची हुई है, मैंने उसका बयान कर दिया है। ये बात समझने वाली है।
आदमी के अंदर तो सब कुछ मौजूद है, लेकिन विरोधी ताकतों ने उस पर पर्दा डाला हुआ है। विरोधी शक्तियाँ कौन सी हैं? माया और काल, जिनकी लोग पूजा करते हैं, वही उन्हें खाते हैं। माया और काल हमारे रास्ते की रुकावट हैं। काल आत्मा को बना नहीं सकता, काबू में रख सकता है और आत्मा को बाहर नहीं जाने देता। वैसे स्वर्ग भी देता है, बैकुंठ भी देता है। संत आकर इसका पर्दा फाड़ देते हैं। वे कहते हैं, हे शिष्य, तुझे जीते जी प्रलय महाप्रलय से आगे सचखंड ले चलते हैं। अब काल ने क्या धोखा दिया है और माया ने क्या, ये आगे कहते हैं।
आदि माया कीन्ही चतुराई। झूठी बाजी पिंड दिखाई।
अंदर चक्रों के तीन दर्जे हैं, पहला पिंड, दूसरा अंड, तीसरा ब्रह्मांड। जो ब्रह्मांड के छह चक्र हैं, उनका प्रतिबिंब अंड के छह चक्रों पर पड़ता है, और जो अंड के छह चक्र हैं, उनका प्रतिबिंब पिंड के छह चक्रों पर पड़ता है। ये माया का धोखा है। अब जो ब्रह्मांड है, संत ही वहाँ जीवों को ले जाएँ तो ले जाएँ, नहीं तो कुछ पिंड में भटक गए और कुछ अंड में, आगे नहीं गए। अब इस भेद को, इस पर्दे को संतों ने ही खोला है। वे कहते हैं कि ऐ शिष्य, आ ऊपर और देख कि माया ने क्या जाल रचा है। फिर संत इसको ब्रह्मांड में ही नहीं छोड़ देते, बल्कि सचखंड में ले जाते हैं।
अवगत रचना रची अंड माही। ताका प्रतिबिंब डारा है।
बस यहाँ ब्रह्मांड के चक्रों का प्रतिबिंब नीचे अंड में आ गया, वहाँ काल ने भुला दिया। यहाँ पिंड में अंड का प्रतिबिंब दिखाकर माया ने भुला दिया।
शब्द विहंगम चाल हमारी। कहें कबीर सतगुर दे तारी।
अब अभ्यासी जिस वक्त अभ्यास करना शुरू करता है, उसे क्रमवार चार चालें अपनानी पड़ती हैं। पहली चींटी चाल, दूसरी मकड़ी चाल, तीसरी मीन चाल और चौथी विहंगम चाल।
पहले सुमरन द्वारा आत्मा नौ द्वारों में से बहुत धीरे धीरे निकलती है। जिस तरह चींटी बड़ी मुश्किल से दीवार पर चढ़ती है, गिर जाती है, फिर चढ़ती है, फिर गिर जाती है। ये बड़ा लंबा कोर्स है। यहाँ प्रेम और विश्वास का काम है। अगर पूरा प्रेम और पूरा विश्वास होगा तो आत्मा ऊपर चली जाएगी। आगे मकड़ी मार्ग है। जिस तरह से मकड़ी तार के ज़रिए छत से नीचे उतरती है और खा पीकर फिर तार के ज़रिए ऊपर चढ़ जाती है, इसी तरह आत्मा जब ऊपरी मंडलों पर आना जाना शुरू करती है तो इसकी चाल तेज से तेज हो जाती है। तीसरा मीन मार्ग है। मछली चढ़ाई की आशिक है। पचास फुट की ऊंचाई से धार गिरती हो तो भी मछली फ़ौरन चढ़ जाती है। चौथा विहंगम मार्ग, यानी पंछी मार्ग है। जिस तरह पंछी एक पहाड़ से उड़ा, दूसरे पर जा बैठा, और दूसरे पहाड़ से उड़ा, ज़मीन पर आ बैठा। इसी तरह यहाँ आँखें बंद की, सचखंड चले गए, आँखें खोली और वापस शरीर में आ गए। कबीर साहब कहते हैं कि मेरा विहंगम मार्ग है। फिर कहते हैं कि यह मार्ग मुझे किसने बताया? सतगुरु ने। उन्होंने रास्ता दिखाया, मैं कमाई करके यहाँ आ गया।
खुले कपाट शब्द झनकारी। पिंड अंड के पार स्वदेश हमारा है।
कहते हैं, अगर संतों का देश देखना है तो पिंड और अंड के दोनों देशों को छोड़ दो और ब्रह्मांड में आ जाओ, फिर सचखंड में चलो। उस देश में माया का दखल नहीं।
शब्द बेहंगम चाल हमारी। कह कबीर सतगुर दई तारी। खुले कपाट शब्द झनकारी। पिंड अंड के पार स्वदेश हमारा है।